नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि ओनेक्सिम ओफ टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है. Onixim of Tablet को कैसे लेना चाहिए और Onixim of Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Onixim of Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Onixim of एक brand name है Onixim of Tablet के अंदर दो antibiotic दवाओं का combination होता है Onixim of Tablet के अंदर salt composition से fixin 200 mg और ophloxacin 200 mg होता है Onixim of Tablet एक antibiotic दवा है Onixim of Tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, टाइफाइड होने पर, दातों या मसूडों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर डॉक्तर Onixim of Tablet को लेन की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इनफेक्शन होने पर भी डॉक्तर ओनेक्सिम ओफ टाबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इनफेक्शन होने पर बुखार हो सकता इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिन में आपका डॉक्तर ओनेक्सिम ओफ टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओनेक्सिम ओफ टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में ओनेक्सिम ओफ टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, मुँ का स्वाद खराब होना, त्वचा पर रैशिस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना, सिर्दर्ध होना और दस्थ होना आदी side effects onixim of tablet की वज़ा से हो सकते अब हम डिसकस करेंगे की Onixim of Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Onixim of Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Onixim of Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। दो घंटे तक पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने वाली एंटासिड दवाओं और आइरन सप्लिमिंस के साथ Onixim of Tablet को नहीं लेना चाहिए। एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और Onixim of Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। इसलिए Onixim of Tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Onixim of Tablet को लेने की सला दी है। Onixim of Tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या flu होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में Onixim of Tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Onixim of Tablet का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Onixim of Tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओनेक्सिम आफ टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं. कि अबंद आपका देखना और आपका धना, तुम सकते हैं.